हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. आज हम लोग डिस्कस करेंगे endangered animal के बारे में, या फिर इसी को आप कह सकते हो कॉन्सेप्ट ऑफ endangered animal या कॉन्सेप्ट ऑफ endangered species या फिर endangered species. कुछ भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ओनली इंडेंजर्ड पूछा जा सकता है फॉर wildlife. तो हमको क्या इसमें जानकारी लेनी है, क्योंकि बहुत से बच्चों का ये प्रश्न रहा करता था, कमेंट में भी रहता था कि सर इंडेंजर्ड के बारे में बताइए या इंडेंजर्ड क्या है, इसको खाली कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। तो हम इसके कॉन्सेप्ट को आप लोगों को क्लियर कर दे रहे हैं। देन इसके बाद इसका नोट्स भी हम threatened animal, rare animal, vulnerable animal, जो भी एनिमल्स हैं जो wildlife conservation के अंतर्गत आने वाली स्पेसीज हैं या फिर जो भी एनिमल के बारे में स्टडी करना है, हम सब कुछ आपको बताएंगे। तो जरा हम इसको शॉर्ट में समझ लेते हैं कि है क्या चीज़ बच्चा। यहाँ पे आप लोग एक चीज़ ध्यान देना कि अगर हम बात कर लें इंडेंजर्ड की, ये बुक में नहीं दिया हुआ है बेटा कि आप ये सोचो कि जो हम अभी तोड़ के बताने जा रहे हैं वो आपको बुक में मिल जाएगा, क्योंकि हम पढ़ाते भी ऐसे ही हैं कि हर वर्ड को तोड़ के बताएं कि आप लोग कॉन्सेप्ट को अगर क्लियर करना है तो तोड़ के पढ़ा करिए। तो उस ढंग से ही हमारा हमेशा से कॉन्सेप्ट रहा है। Sorry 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 one minute, कैमरे पे कुछ है जी, अभी क्लियर? हाँ, तो चलते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं इंडेंजर्ड का मतलब हमने बता दिया कि इसको कुछ कॉन्सेप्ट के हिसाब से हम समझेंगे, यहाँ कोई नोट्स हम देने वाले नहीं है, इसका कॉन्सेप्ट क्लियर करने जा रहे हैं। पहले तो ध्यान देना बच्चा कि इसको हम दो शब्दों में अगर तोड़ दें, ऐसा सिर्फ समझने के लिए करना, आप लोग नोट्स में मत करते चले जाना। और यहाँ पे दूसरा शब्द हो जाएगा डेंजर या डेंजर्ड आप कर दो, तो आपको इतने से ही समझ में आ गया कि खतरे की समाप्ति, मतलब एक तो डेंजर मतलब खतरा होता है और समाप्ति, तो ये आप समझ सकते हो बात किसकी हो रही है, एनिमल की या फिर किसी स्पीसीज की। अगर हम बात करें तो वो स्पीसीज जो खतरे में है और समाप्ति की तरफ पहुंचे जा रहा है खतरे के कारण, यानी वो एनिमल किसी खतरे वश या किसी खतरा के कारण जो डेंजर जोन में अभी जाने वाला है या पहुंच चुका है या पहुंच रहा है, उसको हम रखते हैं endangered animal में या endangered species में। अब एनिमल को खतरा किस चीज का है भैया? भाई हम लोगों को खतरा हो सकता है अपने मतलब किसी से भी, लेकिन इन लोगों को कैसे हो सकता है? तो इनके ऊपर कहाँ से खतरा आ गया, इनको कौन सा क्लास चलाना है कि दूसरे क्लास वाले अटैक कर सकते हैं या कुछ भी प्रॉब्लम आ सकता है, ऐसा कुछ होने वाला है नहीं ना। लेकिन इनमें भी कुछ प्रॉब्लम है। क्या है कि भाई इनके ऊपर हम लोगों से ही खतरा है। इंडेंजर्ड में एनिमल कहाँ से जा रहे हैं, खतरे के निशान को पार कैसे कर रहे हैं, इस चीज को जरा समझा जाए। जैसे मान लो हमने यहाँ पे एक एरिया बना दिया, इस एरिया में क्या है कि बहुत सारे एनिमल हैं। ये पूरा एरिया एक ऐसा बना दे कि पूरा यहाँ पे प्लांट प्लांट हम ग्रोथ करा दे रहे हैं। चलिए ठीक है, ये हो गया प्लांट, बहुत सारे प्लांट हैं और ये छोटे छोटे भी प्लांट वहां पे रहा करते थे। आई मीन फॉरेस्ट की ही किसी बात कर ली जाए, एक लोकल एरिया है जहाँ पे फॉरेस्ट की बात की जा रही है और वहां पे फॉरेस्ट है तो वहां पे बहुत सारे बर्ड्स होंगे और आई मीन एनिमल्स होंगे ना, चाहे वो शेर हो, कुत्ता हो, बिल्ली हो, खरगोश हो, राइनो हो, जिराफ हो, हाथी हो, जिसकी भी बात की जाए सभी जंगल में पाए जा रहे हैं। अगर हम ऐसा बात करें, क्योंकि अगर आप लोगों को थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है कि सर बहुत सारा एनिमल इधर उधर बता रहे हैं, तो आप प्लीज चले जाइए National Park, अभी हमने पढ़ाया है, सेंचुरीज पढ़ाया है, बायोस्फीयर पढ़ाया है, वहां पे देख लीजिए। तो ये इंडेंजर्ड का मतलब, ये इंडेंजर्ड आया कहां से, इसको हमें जानने की जरूरत क्यों पड़ी और इसमें है क्या चीज जो हमको पढ़ने की जरूरत है एक्चुअल में। तो यहां पे है बेटा, हमने ये कहा कि वो जीवधारी जो खतरे में है या फिर खतरे के पास पहुंच रहे हैं उसको हम बोलेंगे endangered species या endangered animal. लेकिन इनको खतरा है क्यों, ये तो यहाँ पे पड़े हुए हैं इस जंगल में ना, इस जंगल में इनको कहां से खतरा आ गया भैया? इन जंगल में आया खतरा जहां से, अरे पेड़ पे बंदर नहीं है, चलो हम नीचे बना देते हैं, आप लोग ये ध्यान देना, बहुत अच्छा खासा एनिमल हम बना रहे हैं, जो भी है शेर कुत्ता बिल्ली। <laughs> डायग्राम बहुत प्यारा बनाते हैं, कोई नहीं। तो यहां पे क्या है कि अगर हम इसकी बात कर ले, हुआ क्या कि इस एरिया में बहुत सारे एनिमल पाए जा रहे हैं, अचानक से ह्यूमन बीइंग का ग्रोथ शुरू हुआ। ह्यूमन बीइंग ने अपने बिजनेस पर्पस से अपने रोड के लिए, मान लो इसको इधर से ही रोड चाहिए था उस साइड जाने के लिए, कोई ये गांव हो गई या कोई एक शहर यहां हो गया, कोई एक शहर यहां हो गया, इन लोगों को इतना घूम के ऐसे जाना पड़ता था। अभी क्या हुआ है, इनके बिजनेस पर्पस से यहां से माल यहां ले जाने के लिए एक शॉर्ट वे समझ में आया कि इसको अगर हम यहां से साफ कर दें तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इन लोगों ने क्या किया, बीच में आने वाले जंगल में जितने पौधे थे उनको कट किया। अब भाई कट कर दिए तो इतना एरिया जब इन्होंने अपने रोड के लिए लिया तो पहले तो कुछ जंगल की एरिया को ये कवर किए, दूसरे यहां से वृक्ष को काट दिए। गाड़ी मोटर के आने से यहां पॉल्यूशन बढ़ गई, ज्यादा पॉल्यूशन बढ़ा, और धीरे धीरे करके ह्यूमन बीइंग भी अपने आसपास यहाँ होटल, रेस्टोरेंट, गोमती, दुकान, बहुत सारी चीजें डालने लगे। और इसके डालते ही ये लोग यहाँ पे अपना छोटा मोटा शोरूम डालने लगे, बगल में रहने के लिए आवास बनाने लगे। फिर ऐसे करते करते जो एरिया बची हुई थी उसको भी ये लोग क्या किए, कवर करने लगे। और ये जब एरिया कवर हुई बेटा, तो कभी ये जीवधारी यहां से यहां तक घुमा करते थे, अब इतने में सिमट गए, इतने में आए तो कुछ तो यहाँ पे इसके कारण कहीं भाग गए होंगे या फिर मरने की स्थिति में आ गए होंगे।
कुछ ऐसी स्थिति हुई होगी इस समय इनकी, मान लो प्रजाति किसी एनिमल की, यहाँ एक मेल और एक फीमेल ही था जो अभी बच्चा पैदा करता तो अपनी जनरेशन को आगे बढ़ाता। भाई ये बच्चा पैदा करेंगे तब तो इनकी जनरेशन आगे जाएगी। लेकिन हुआ क्या कि हमको नीड थी यहाँ से रास्ते ले जाने की, और इस रास्ते के कारण जो रास्ते में जीवधारी ने क्या किया था, किसी पेड़ के नीचे या फिर या फिर किसी ऐसे एरिया में झाड़ झंखाड़ में बना के अपना स्थान, आई मीन हैबिटेट बना के वहां पे ये अपने बच्चे को देने वाले थे, बैठी हुई थी मेल फीमेल। और हुआ क्या, लोगों ने इनको मार दिया। जब रास्ता बनाने आए तो ये डिस्टर्ब हुए, इन्होंने कुछ अपने बचाव के लिए किया, लोगों ने इनको मार दिया। तो ये यहां से हो गए खत्म। ये खत्म हुए तो यहां पे इनकी प्रजाति बचेगी नहीं बचेगी, तब तो ये सीधे एक्सटिंक्ट में आ जाएंगे। ये क्या हो जाएंगे, एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। लेकिन ये मारे गए, हो सकता है दो एक ठो और इनकी प्रजाति मतलब दस रहा करती थी, रास्ते में पांच मारे गए, पांच ही बचे, तो अब ये पांच क्या होंगे, इंडेंजर्ड होंगे ना, खतरे के निशान के करीब होंगे ना, क्योंकि इनकी जो लिमिटेशन थी वो दस तक की थी, अभी वो घट के पांच हो गई। हो सकता है ऐसे लोग उसको भी मारना शुरू कर दें और फाइनली क्या होगा, इनकी जो पॉपुलेशन है ये कहीं ना कहीं रिड्यूस होने लगेगी ना। तो रीजन क्या होता है इंडेंजर्ड, जो आने वाली एरिया में इंडेंजर्ड की बात की जा रही है स्पेसीज की या कॉन्सेप्ट की, वहां होता है कि ह्यूमन की जो ग्रोथ है, ह्यूमन ग्रोथ, पहले तो अगर हम बात करें तो ह्यूमन अपनी ग्रोथ के लिए, ह्यूमन ग्रोथ ही मेन डिपेंडेंट फैक्टर हम कह सकते हैं कि पॉपुलेशन का, दो पॉपुलेशन ग्रोथ मेन फैक्टर है। पहले पे अगर हम बात करें तो हो जाता है पॉपुलेशन, और पॉपुलेशन के बाद अगर दूसरी बात की जाए तो यहां इनकी, इनकी डिस्ट्रक्शन क्या होता है, हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, हैबिटेट अगर हो रहा है यहाँ पे इन लोगों का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, हैबिटेट इनकी आवास को हमने रास्ते से ही हटा दिया, जब आवास हटा तो इनका घर नहीं रहा। आपके घर को अगर हटा दिया जाए तो कुछ पल के लिए आप परेशान हो जाओगे कि नहीं। अगर आपकी जो हैबिटेट या नाइक है, नाइक का मतलब जहां से हम कुछ लेते हैं, उन चीजों को अगर कोई डिस्टर्ब करे तो आप डिस्टर्ब होंगे या नहीं, हो जाएंगे। स्वाभाविक सी बात है कि आपके हैबिटेट और नाइक पे कोई डिस्टर्बेंस करे तो आप जरूर डिस्टर्ब होंगे। तो दूसरा हुआ हैबिटेट बच्चा। और तीसरे पॉइंट पे अगर हम चलें तो तीसरी बात आती है कि यहां पे इन चीजों के अलावा, इन चीजों के अलावा क्या होगा कि बहुत सी ऐसी चीजें हैं कि ह्यूमन डेवलपमेंट या फिर इंडस्ट्रीज का डेवलपमेंट या डिफॉरेस्टेशन मतलब जंगलों का कटाव, और कुछ ऐसी चीजें हैं जिससे क्या होता है कि जीवधारी खतरे में आते हैं। अब एक और पॉइंट यहाँ पे इंटरेस्टिंग सी जो है वो हम ये दिखा देते हैं, हंटिंग। हंटिंग भी देख लो, इसी का पॉइंट हो जाएगा, जिससे क्या होता है कि पहले पॉपुलेशन हो गया, देन हैबिटेट हो गया, destruction of habitat, then hunting. यानी अगर हम इन तीन पॉइंट पे भी लिख देते हैं कि जो पॉपुलेशन ह्यूमन बीइंग की बहुत ज्यादा बढ़ते जा रही है, जिसके कारण क्या होता है कि हम लोग इस एरिया में जंगल की तरफ चलते जा रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है कि जंगलों का जो एक एरिया हुआ करता था, जो जितना जोन हुआ करता था, वो घटता चला जा रहा है, कहीं ना कहीं सिमटता चला जा रहा है, जिसकी वजह से पॉपुलेशन बढ़ी और इनकी पॉपुलेशन धीरे धीरे कंज्यूम होने लगी। नेक्स्ट पे आता है डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटेट, यानी हम जब जंगलों की तरफ जाते रहे तो पेड़ पौधों को हटाते चले गए। फिर रोड का डेवलपमेंट हुआ, हम लोगों का बहुत सारा हम लोगों का आवास बना, लेकिन इनका आवास तो गया ना कहीं ना कहीं। हम लोग अपने आवास के चक्कर में इनके आवास को लॉस करते चले जा रहे हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण तो यही हुआ ना कि भैया कंटिन्यू हो जाओ, मतलब जनरेशन इतना बढ़ाओ कि हम लोग ही रहे, आगे वाला ना रहने पाए। भाई समझाना इम्पॉसिबल है, क्योंकि किसी को समझाओगे तो आप बुरे बन जाओगे, समझाना नहीं चाहिए बेटा, ये तो हमने सीख लिया है। सॉरी, किसी का एटीट्यूड तो कभी नहीं बदलता, सीख क्या लिया है। देन आती है बात हंटिंग की तरफ। तो हंटिंग क्या चीज है? हंटिंग का मतलब ये होता है कि शिकार करना। भाई अगर हम ये देखें कि जंगलों की तरफ बहुत से लोगों ने अपना एक अलग ही इंजॉय बढ़ा लिया है कि हम चलेंगे इस जीव को मारेंगे तो बहुत हमारा नाम होगा, ये होगा वो होगा, और कहीं ना कहीं शिकार करने के चक्कर में भाई कुछ बिजनेस पर्पस से उनके खाल, उनके दांत, इनके कारण से, कुछ मेडिसिनल पर्पस से, और कुछ नई नई एक एक सोच जो बढ़ती जा रही है लोगों में कि इसके मांस से ये होगा, इसके खाल से ये होगा, तो उस वजह से भी लोगों ने हंटिंग करना शुरू कर दिया, जिससे क्या हो रहा है कि बहुत सारे एनिमल्स क्या हैं, इंडेंजर्ड जोन में चले जा रहे हैं। आई होप आप लोगों को ये बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा, और हुआ है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए, कमेंट चाप के करिए, क्योंकि हम वापस से आ चुके हैं इसी अपने यूट्यूब चैनल पर, और हम भी चाप के वीडियो देंगे, आप लोग टेंशन ना लीजिए, पूरा हम सिलेबस करने की तो वैसे भी प्रॉमिस करके ही रखते हैं। और एक चीज इसमें एक चीज ध्यान देना बेटा, अगर हम इंडेंजर्ड को रोकने की बात करें तो इस क्षेत्र में बहुत से कदम उठाए भी गए हैं। ऐसा नहीं कि इंडेंजर्ड को हमने दिखा दिया कि हम लोगों की ये प्रॉब्लम है, तो कहीं ना कहीं इनको रोकने का भी एक वो बनाया गया है। आई मीन कंजर्व करने के लिए भी बहुत सारी प्रोसेस अपनाई गई है। जैसे wildlife conservation में यही आता है कि endangered animal को हम कैसे बचा रहे हैं, तो वहां पे National Park की बात होती है, बॉटनिकल गार्डन की बात होती है, सेंचुरीज की बात होती है। तो उन जगहों पे ऐसी चीजों का एकदम हस्तक्षेप कर दिया गया है कि यहाँ पे पॉपुलेशन ग्रोथ एकदम रोक दो, यहाँ लोगों का आना जाना बहुत कम कर दो, इनके हैबिटेट को डिस्टर्ब मत करो, पेड़ पौधे मत काटो, शिकार मत करो। तो endangered animal को अगर हम देखें दूसरी तरफ कि इस स्पीसीज को बचाने के लिए भी कुछ गवर्नमेंट ने प्रावधान किए, तो हाँ किया गया, बहुत सारे प्रोजेक्ट चलाए गए हैं, तो वो wildlife and conservation में पढ़ा जा रहा है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो की तरफ बच्चा, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ कुछ ही पलों बाद। Thank you for watching my video.